देखो भी हम पढ़ने जा रहे हैं position vector of a point को यह point है हमारे पास मानलो इसके coordinate है x1, y1, z ठीक है तो अगर इस point के coordinate x1, y1, z1 है और यह point है a तो इसके position vector से मतलब यह है कि जो origin है न यह हमारा x-axis यह y-axis और यह z-axis origin से इस point तक represent करने वाला vector o a position vector of a मतलब oa vector यह क्या रिखा जाएगा x1i plus y1j plus z1 यहने कि इस point तक आने के लिए हमने x-axis पे जो है वो distance कितना travel के है x1 length जो है कितनी है x1 y-axis पे कितना j y1 और z-axis पे कितना k sorry z1 ठीक है x-axis पे देखो i है ना i होता है x-axis के long unit vector जो j होता वो होता y-axis के long unit vector और z जो k है वो क्या होता z-axis के long unit vector तो देखो i x1 के साथ लगा है याने कि x-axis पे डायरेक्शन बता जे ने इसने x-axis पे कितना distance travel के है x1 y1 के साथ j लगा हूँ है इसका मितलब j कौन से x-axis के लिए unit vector है y-axis के लिए तो y-axis पे कितना distance travel के है y1 और z-axis के लिए k unit vector लगा हूँ है याने कि z-axis पे इसने कितना distance travel के है z1 ठीक है actual में क्या है जो एक point होता है वो क्या होता है अगर हम ऐसे देखे तो हम इस point की बात कर रहे है यह a space में है यह point x1, y1, z1 देखो यहां से यहां तक आए हम x1 फिर यहां से यहां तक y1 और फिर यह z-axis पे z1 z-axis इदर है न यह x-axis, y-axis, z-axis तो यह जो point यह position vector होगा इस a का इस a point तो position vector clear होगा अब आते हैं vectors देखो यह point है a और यह point है b ठीक है यह कोई origin है मानलो o तो यहां से यहां तक इसका position vector क्या होगा o a और यह position vector क्या होगा o b है ना अगर a के coordinate है हमारे पास x1, y1, z1 और b के coordinate है x2, y2, z2 तो जो a b vector लिखने वाले है हम ज़र थोड़ा ध्यान दे ना o a plus a b क्योंगी यही दूना आड़ होगे तो इस vector का head और इस वाले vector का tail o a plus a b किसके एक्कोल हो जाएगा o b के एक्कोल हो जाएगा यहनि कि यहां से जो a b vector लिखा जाएगा वो क्या लिखा जाएगा o b minus o a ठीक है यह ध्यान रखना तुमें अगर तुम a b vector लिख रहे हो तो इसका मतलब है position vector of b minus position vector of a अगर a b लिखा जाएगा जो b लिखा ना बाद में जो बाद में लिखा उसका position vector पहले आएगा minus पहले वाले का position vector बाद में है ठीक है यह याद रखोगे यह और यह दुनों सेम चीज़े है अब जो o a vector है वो क्या होगा x1 i y1 j z1 k o b vector क्या होगा x2 i y2 j और z2 k अब देखों जो a b vector लिखा जा रहा है o b o b दो यह था x2 i y2 j plus z2 k minus o a क्या था x1 i y1 j z1 k अब जब subtract होंगे न यह तो i वाला i वाले के साथ होगा j वाला j के साथ होगा k वाला k के साथ होगा तो यह दोनों एक साथ आएंगे क्या लिखा जाएगा x2 minus x1 i plus यह वाले टर्म इसके साथ आएगी तो y2 minus y1 j प्लस यह वाले टर्म उसके साथ आएगी z2 minus z1 k ठीक है यानि कि अगर हमें एक वैक्टर लिखना है a b अब देखो b के कॉडिनेट क्या थे x2 y2 z2 यह थे न x2 y2 z2 और a क्या थे x1 y1 z1 जब हम a b वैक्टर लिखना है तो b का x कॉडिनेट पहले आएगा माइनस फिर x उसका a का आएगा i फिर b का y कॉडिनेट आएगा y2 फिर माइनस a का y कॉडिनेट y1 j प्लस b बाद में लिखाना उसका कॉडिनेट पहले है तो z2 माइनस z1 k तो हमने यहाँ पे ना वैक्टर लिखना सीखा दो तरीके से एक अगर कॉडिनेट पता है तो इस तरह से लिखोगो और दूसरा पोजिशन वैक्टर के टाम्स में ऐसे लिखा जाएगा a b वैक्टर लिख रहे हैं तो a b माइनस o a लिखना पड़ेगा ध्यां दर अब जरा देख लेते हैं तो मैं समझ में आया नहीं है अगर p q वैक्टर लिखा हुआ है p q ठीक है तो इसका पोजिशन वैक्टर के टाम्स में क्या लिखा जाएगा q पहले आ रहे है न तो o q माइनस o p लिखा जाएगा अब अगर p पोइंट है उसके कॉडिनेट थे 1, माइनस 1 और 2 और q पोइंट है उसके कॉडिनेट थे 3, 2, माइनस 5 अब हमसे p q वैक्टर लिखने को कह दिया जाए p q तो पहले q वाला कॉडिनेट आएगा 3, माइनस 1 i plus 2, माइनस माइनस 1 j, plus माइनस 5, माइनस 2 k यही तो लिखा जाएगा 3, माइनस 1 is 2i, plus 3j, और माइनस का 7 k तो हमने यह वैक्टर लिखना सीखा दो तरीके से एक पोइंट वैक्टर के टम्स में और एक कॉडिनेट के टम्स में